पिज़ा सॉस पिज़ा सॉस बनाने के लिए हमें जो चीज़े चाहिए अनियन बन मीडियम साइज का ले ले और बरीगभिक चॉप करप्टिंग कर ले सोया सॉस रंटी स्पून टमाटो केचब बन काप टमाटर पेस छोटे छोटे साथ टमाटरो का पेस्ट लिया है मैंने नमक रंटी स्पून लेसन पाउडर रंटेबल स्पून काली मिर्च वंटी स्पून चीनी वंटी स्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून कोटी मिर्च वंटी स्पून चीत वियर सबसे पहले हम लेंगे एक पैन उसमें थोड़ा सा ओईल डालेंगे उसे हलका सा गरम करेंगे साथ ही चोटकिया हुआ प्यास डाल देंगे प्यास को हम फ्राय करेंगे और हमने इसको हलका लका जब ये नरम हो जाएगा तो हम बागी की चीज़े इसमें आड़ करना शुरू करेंगे प्यास हमारा फ्राय हो गया है अब मैं इसमें डारी हूँ सोया शौस जी तो सोया सोस डाले के बाद मैं इसको हलकलका मिक्स कर रही हूँ इससे ये और भी नरम हो जाएगा पीजा सोस कैसे बजार में भी मिल जाती है लेकिन आप इसे घर में बड़ी असानी से त्यार कर सकते हैं इसलिए से आप घर में ही त्यार करें टमाटरों का पेस्ट एड़ कह रही हूं मैं अब मैं इसे पकाऊंगी यहां हमने पानी के थोड़ा हुश्क होने का वेट करना है थोड़ा सा सॉलेड हो जाएगा हमारा पेस्ट तो फिर हम बागी के मसाले आड़ करेंगे पीजा सोस बहुत ही जल्दी घर में तयार हो जाती है 10-15 मिनट्स में आप इसको रेड़ी कर सकते हैं जी तो वियोज आप देख सकते हैं बुलबले आ रहे हैं टमाटरों का जो पानी है वो फुश हो चुका है अब मैं इसमें मसालों को एड़ करूँगी जी तो तुमाम मसाल अब मैंने डाल दी हैं तो अब मैंने मिक्स करूंगी और साथ साथ मैं आपको बताती जाओं कि अगर आप इसमें ज्यादा स्पाइसी पीजा खाना चाहते हैं तो आप इसमें मजीद आड़ कर सकते हैं अच्छा पीजा सोस बनाते वक्त आपने एक बात का खास क्या रखना है जी तो सोस हमारी रेडी हो रही है बस अब हम मैं इसमें लास्ट टेप करने वाली हूँ मैं इसमें एड़ करने वाली हूँ टमाटो कैचप को यहां मैंने वन कप टमाटो कैचप लिया है इसमें इसमें एड़ करूई कुछ लोग पीजा के उपर पीजा सोस के बजाए सि पीजा भी कर सकते हैं लेकिन जो मज़ा पीजा सौस का आता है पीजा में वो टमाटो कैचप से बिलकुल भी नहीं आता अब मैं इसको फिर से मिक्स अप करोंगी और सासत पकता जाएगा और चम्माई से हिलाती रहूंगी तांके ये नीचे ना लगे जी तो व्यूर्ज यहा पीजा सौस हमारी रेडी हो चुकी है मैं आपको इसे दिखाती हूँ करीब से ये देखें कितनी जबदस पीजा सौस रेडी होई है ये रही फाइनल लोग पीजा सौस की